अब कोन के वॉल्यूम की बात करनी है ठीक है? एरिया की बात तो कर चुके हैं, तो वॉल्यूम वाला पार्ट देखते हैं कैसे करते हैं। एरिया मैंने बोला था कि कोन के अंदर बेसिकली बहुत सारे रिंग को ऐड करूँगा तो एक होलो कोन बन जाएगा, और जब वॉल्यूम की बात करूँ मैं बहुत सारे डिस्क के एडिशन की बात करूँगा, ठीक है। और डिस्क के एडिशन के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, अब देखिए यहाँ से आराम से मैं इधर से ऐसे वाई डिस्टेंस पे डी वाई विड्थ की बात कर रहा हूँ, वाई डिस्टेंस पे डी वाई विड्थ पे बात कर रहा हूँ। जैसे वाई डिस्टेंस पे डी वाई विड्थ की बात कर रहा हूँ, मैं छोटे से इस रीजन की बात कर रहा हूँ, समझ आ रही बात आपको? तो इस छोटे से रीजन का जो एलिमेंटल वॉल्यूम होगा, ये एक छोटी सी डिस्क है और डिस्क का वॉल्यूम होता है आपके पास एरिया मल्टीप्लाई बाई हाइट, तो ये हाइट इसकी डी वाई, ठीक है। तो ये आपके पास डिस्क का वही फॉर्मूला जो हमारे पास क्यूब, ये सॉरी सिलेंडर का होता है, बराबर है। यहाँ स्मॉल are इस ये छोटी सी डिस्क है, इसकी रेडियस होगी, ठीक है। यहाँ पे ये रेडियस होगी स्मॉल are, इस तरीके से आएगी स्मॉल are, मैं रेड कलर में दिखा देता हूँ, ये लेंथ होगी स्मॉल are, बराबर है। इसी तरीके से हमने सरफेस में भी दिखाया था। तो आगे अब बढ़ते हैं, यदि मैं टोटल की बात करूँगा वॉल्यूम की, तो आप बोलोगे कि बहुत सारे डीवी जो है एलिमेंटल वाले उनको ऐड कर दो तो टोटल आ जाएगा, पाई तो बाहर आ जाएगा, अंदर आएगा small R square D Y. फिर से वही बात करूँगा कि आपको इंटीग्रेट वाई के रिस्पेक्ट में करना है तो कहीं ना कहीं स्मॉल are को हटाना पड़ेगा। दो सिमिलर ट्राइंगल बन रहे हैं और दोनों सिमिलर ट्राइंगल के रेशियो से आप क्या बोल सकते हो, small R upon capital R is equal to Y upon H. तो जो स्मॉल are है उसको आप लिख सकते हो कैपिटल आर का square divide by H square, जिसको मैंने बाहर ले लिया Integration से, अंदर बचा मेरे पास वाई स्क्वायर, ये बचा है। अब लिमिट की बात करेंगे, लिमिट आएगी जीरो से एच, और वाई का जो Integration है वाई स्क्वायर का वो बन जाएगा वाई क्यूब बाई थ्री। समझ आ रही है बात? ठीक है, एक्स की पावर एन वाला फॉर्म लगाया तो ये y cube divide by three, अब पुट कर देंगे लिमिट जीरो से एच, वन बाई थ्री बाहर आ जाएगा, pi R square, H cube है नीचे एक्स एच स्क्वायर है तो ये बनेगा एच, ये बन गया वॉल्यूम। यहाँ जो इंटरेस्टिंग बात है जो मैं आपको फोकस करवाना चाह रहा हूँ, यहाँ मैंने लेंथ इधर ली है वाई, पिछली बार मैंने लेंथ सरफेस के अलोन ली थी।
यहाँ किसी ने यदि लेंथ ऐसे ली होती एल और फिर ट्राई किया होता तो उसका आंसर गलत आता, और वहाँ पे किसी ने वाई की तरह ऐसे ली होती फिर क्या होता तो उसका भी गलत आता। अब इन दोनों चीज़ों को थोड़ा फोकस करके देख लो, मैं बताना क्या चाह रहा हूँ। मैं ये बताना चाह रहा हूँ यहाँ जो डिस्क बन रही है ना वो ऐसे बन रही है, इस तरीके से। तो इस डिस्क की विड्थ ऑलमोस्ट इक्वल है, कॉर्नर को छोड़ दिया जाए तो। तो डिस्क की विड्थ ये काउंट होनी चाहिए, इसलिए मैंने वाई लिया। यदि किसी ने डी एल लिया होता यानी सरफेस का लोन, तो वो विड्थ ये काउंट करता जो कि डी वाई से बड़ी होगी और वो एक्चुअल नहीं है। इसलिए यहाँ पे आपको लेंथ हमेशा ऐसे ही लेना है जैसे मैंने वाई लिया है। और जब होलो होगा तो आपको आप पास अंदर वाला पार्ट तो है नहीं, तो सरफेस वाले तो फिर आप पास साइड वाले काउंट होने चाहिए, इसलिए वहाँ पे मैंने वैसे लिया है। इन चीज़ों का आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, यहाँ भी रखना है, सिलेंडर ये जो स्पीयर वगैरह होते हैं वहाँ भी देखना होता है, ठीक है। उम्मीद है कि मैंने यहाँ जो लास्ट में पॉइंट बताया वो आपके दिमाग में अच्छे से बैठा हो। ओके।